Hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए मार्च करंट अफेयर्स के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखते रहिए और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो को देख सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दिन अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है? यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, 15 मार्च को। देखिए, प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। देखिए, इस दिन उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए विभिन्न कार्यक्रम चलाए जाते हैं। और देखिए, 2019 में ये जो 15 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया गया है, इस बार की जो थीम रखी गई थी विश्वसनीय स्मार्ट उत्पाद, आपको ये याद रखनी है, यानी कि ट्रस्टेड स्मार्ट प्रोडक्ट्स। तो आपको ये थीम जरूर याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश में एक आतंकी ने दो मस्जिदों पर हमला करके उनचास लोगों को मौत के घाट उतार दिया है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, न्यूजीलैंड देश में। देखिए, न्यूजीलैंड देश में एक आतंकी ने दो मस्जिदों पर अचानक से हमला किया और वहाँ पर उनचास लोगों की जान ले ली, आपको याद रखना है। और देखिए, न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन न्यूजीलैंड देश की राजधानी है। और यहाँ की मुद्रा क्या है? New Zealand dollar. तो आपको ये सभी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, आरबीआई ने हाल ही में किस बैंक को प्राइवेट बैंक घोषित किया है? देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, आईडीबीआई। देखिए, आईडीबीआई बैंक को आरबीआई ने प्राइवेट बैंक यानी कि निजी क्षेत्र का बैंक की श्रेणी में इसे रख दिया है, तो आपको याद रखना है। और देखिए, जो आईडीबीआई बैंक की फुल फॉर्म होती है आपको याद रखनी है, industrial development bank of India, ये आईडीबीआई बैंक की फुल फॉर्म है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत के किस राज्य में वेस्ट नील वायरस का पहला मामला सामने आया है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, केरल राज्य में। देखिए, केरल राज्य में एक सात वर्ष के बच्चे को वेस्ट नील वायरस से पीड़ित पाया गया है, तो आपको याद रखना है। और देखिए, ये जो वेस्ट नील वायरस है यह एक मच्छर जनित रोग है, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सुप्रीम कोर्ट ने 2013 आईपीएल स्पोर्ट फिक्सिंग मामले में बीसीसीआई द्वारा किस क्रिकेटर पर लगाया गया आजीवन प्रतिबंध हटा दिया है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, श्रीसंत। देखिए, आप सभी श्रीसंत के बारे में जानते होंगे, ये भारतीय टीम के तेज बॉलर थे। तो इन पर 2013 में जो स्पोर्ट आईपीएल स्पोर्ट फिक्सिंग का मामला था लगा था, आप सभी को पता होगा, तो इन पे ये अब हटा दिया गया है। तो यहाँ पर ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, तो आप इसे याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
एम आर कुमार को कितने साल के लिए देश की सबसे बड़ी सरकारी बीमा कंपनी एल आई सी का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, पाँच साल, यानी कि पाँच वर्ष के लिए एम आर कुमार को देश की सबसे बड़ी सरकारी बीमा कंपनी एल आई सी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो आपको ये जरूर याद रखना है, इनका नाम क्या है, एम आर कुमार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत और किस देश ने एक संयुक्त बयान जारी कर बताया है कि दोनों देशों ने सुरक्षा और नागरिक परमाणु सहयोग बढ़ाने के लिए भारत में छह परमाणु बिजली संयंत्र लगाने का फैसला किया है? देखिए यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अमेरिका। देखिए भारत और अमेरिका देश ने अभी हाल ही में एक सूचना जारी की है जिसमें बताया गया है कि सुरक्षा और नागरिक परमाणु सहयोग को बढ़ाने के लिए भारत में छः परमाणु बिजली संयंत्र लगाए जाएंगे। तो आपको ये जरूर याद रखना है कितने परमाणु संयंत्र लगाने की बात कही गई है, छः। तो आपको जरूर याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन से भारतीय क्रिकेटर अपनी दो सौवीं वनडे पारी में संयुक्त रूप से तीसरे सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, रोहित शर्मा। देखिए रोहित शर्मा तीसरे ऐसे खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने अपने सबसे तेज 8000 रन पूरे किए हों। देखिए इससे पहले प्रथम स्थान पर यानी कि सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन से हैं, आपको याद रखना है। विराट कोहली सबसे तेज रन 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर ए बी डिविलियर्स हैं। अब तीसरे नंबर पर रोहित शर्मा आ गए हैं, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, H D F C bank तेरह मार्च 2019 को कितने लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली तीसरी भारतीय कंपनी बन गई है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, छः लाख करोड़ रुपए। देखिए छः लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली H D F C bank तीसरी भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन गई है, तो आपको याद रखना है। और देखिए यहाँ पर जो H D F C bank की पूरी फुल फॉर्म होती है ये आपको याद रखनी है, क्या होती है, हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन, ये इसकी पूरी फुल फॉर्म होती है, आप इसे याद रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश की सरकार ने वायु प्रदूषण का सामना करने के लिए कई बिल पास किए हैं जिनमें प्रदूषण को सामाजिक आपदा के तौर पर स्वीकार किया गया है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दक्षिण कोरियाई सरकार ने, यानी कि दक्षिण कोरिया की सरकार ने प्रदूषण को सामाजिक आपदा के तौर पर स्वीकार किया है, तो आपको जरूर याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस देश ने एक बार फिर आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के प्रमुख मसूद अजहर को ग्लोबल आतंकी घोषित होने से बचा लिया है? तो ऐसा किस देश ने किया है? तो चीन देश ने ऐसा किया है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा चीन। देखिए चीन देश ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जो आतंकी संगठन है जैश ए मोहम्मद, इसके प्रमुख मसूद अजहर को ग्लोबल आतंकी घोषित होने से बचा लिया है। तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत और ओमान के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास श्रृंखला को किस नाम से आयोजित किया गया है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अल नागाहा। देखिए अल नागाहा का ये तीसरा संस्करण है। तो भारत और ओमान देश के बीच ये द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास को अल नागा का तीसरा संस्करण के नाम से इसे आयोजित किया गया था। और ये किस देश में आयोजित किया गया था? ओमान देश में ही इसे आयोजित किया गया था। और देखिए ओमान देश की राजधानी क्या है, ये आपको याद रखनी है, क्या है? मस्कत ओमान देश की राजधानी है। और यहाँ की मुद्रा ओमनी रियाल इस देश की मुद्रा है। तो आपको ये सभी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में दक्षिण भारत में किस स्थान की हल्दी को जीआई टैग हासिल हुआ है? यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा ईरोड। देखिए तमिलनाडु के ईरोड जिले की हल्दी को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। और देखिए मैं आपको बता दूं, इससे पहले जो मैंने Current affairs का वीडियो बनाया था उसमें भी मैंने आपको एक जीआई टैग बताया था, मरयूर गुड़ जीआई टैग। आपको वह कमेंट बॉक्स में बताना है वह किस राज्य के ज़िले को दिया गया है। मैंने आपको पहले Current affairs के वीडियो में बता दिया था, तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। और देखिए मैं आपको बता दूं, जो जीआई टैग दिए जाते हैं ये दस वर्षों के लिए ही मान्य होते हैं, बाद में इन्हें नवीनीकृत कराना पड़ता है, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत शोधकर्ताओं ने केरल के दक्षिण पश्चिमी घाट में किस जीव की नई प्रजाति की खोज की है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मेंढक। देखिए मेंढक की नई प्रजाति की खोज की गई है, तो आपको याद रखना है कहाँ पर की गई है, केरल के दक्षिणी पश्चिमी घाट में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश की सरकारी मुद्रण इकाई ने स्टीफन हॉकिंग के सम्मान में ब्लैक होल कॉइन जारी किया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा ब्रिटेन। देखिए ब्रिटेन की सरकारी मुद्रण इकाई ने स्टीफन हॉकिंस, जो विश्व के प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे, इनके सम्मान में एक ब्लैक होल कॉइन जारी किया गया है। यह सिक्का स्टीफन हॉकिंस के रिसर्च से प्रभावित है। तो आपको याद रखना है किस देश ने जारी किया है, ब्रिटेन ने जारी किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, वर्षाधारी नामक परियोजना किस राज्य ने शुरू की है?
देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कर्नाटक राज्य ने शुरू की है। देखिए इस परियोजना के तहत वर्षा कराने हेतु विमान के माध्यम से रसायनों का छिड़काव किया जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ किन किन रसायनों का छिड़काव किया जाएगा। सिल्वर आयोडाइड, सोडियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड। तो आपको याद रखना है इस परियोजना के तहत विमान से इन रसायनों का छिड़काव किया जाएगा। और देखिए इस समय पर जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं कौन है? एच डी कुमार स्वामी है। तो आपको याद रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईसीसी वनडे क्रिकेट विश्व कप 2019 की आधिकारिक प्रायोजक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा गो डैडी। देखिए इस बार जो 2019 में वनडे क्रिकेट विश्व कप होगा इसका जो आधिकारिक प्रायोजक बनाया गया है गो डैडी को बनाया गया है। और इसके जो प्रबंध निदेशक और उपाध्यक्ष हैं कौन है? निखिल अरोड़ा जी हैं, आपको याद रखना है। और देखिए जो 2019 का वनडे क्रिकेट विश्व कप होगा ये कहाँ पर होगा? इंग्लैंड में होगा, 30 मई से 14 जुलाई तक, आपको याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ल्ड स्वर्ण परिषद 2019 की रिपोर्ट के अनुसार गोल्डन रिजर्व में भारत की रैंकिंग क्या है? तो भारत की रैंकिंग 2019 में ग्यारहवीं है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ग्यारहवीं। आपको याद रखना है भारत सोने का विश्व में ग्यारहवां सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है। और अगर हम बात करें प्रथम स्थान पर सबसे बड़ा उपभोक्ता देश कौन सा है सोने का, तो अमेरिका है। तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, विश्व किडनी दिवस मार्च महीने के किस दिन मनाया जाता है? यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मार्च का दूसरा गुरुवार, यानी कि मार्च का दूसरे बृहस्पतिवार को विश्व किडनी दिवस मनाया जाता है। आपको याद रखना है यह किसी निश्चित तिथि को नहीं मनाया जाता है। देखिए इस बार जो 2019 में विश्व किडनी दिवस मनाया गया किस तिथि को मनाया गया? 14 मार्च को मनाया गया, यानी कि मार्च का दूसरा गुरुवार। तो आपको याद रखना है कि विश्व किडनी दिवस मार्च के दूसरे गुरुवार यानी कि बृहस्पतिवार को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री का निधन हो गया? देखिए बेहद ही दुखद घटना है ये। 17 मार्च को गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर जी का निधन हो गया। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गोवा। देखिए गोवा की राजधानी पणजी है, आप सभी को पता होगा। और देखिए इनका जो निधन हुआ है तिरसठ वर्ष की आयु में हुआ है। किस कारण से हुआ है आपको याद रखना है। ये अग्नाशय कैंसर से पीड़ित थे, काफ़ी लंबे समय से बीमार चल रहे थे, तो इसी वजह से इनका निधन हुआ है। और देखिए जब सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी, पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की थी, उस समय पर जो भारत के रक्षा मंत्री थे मनोहर पर्रिकर जी थे। तो आपको ये जरूर याद रखना है, हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछ लिया जाए कि सर्जिकल स्ट्राइक के समय भारत के रक्षा मंत्री कौन थे, तो मनोहर पर्रिकर जी थे। और देखिए ये गोवा के चार बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं और इनका पूरा नाम मनोहर गोपाल कृष्ण पर्रिकर है। तो आपको ये भी याद रखना है, आपको ये सभी बातें याद रखनी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना, और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पहले के सभी वीडियो देखिएगा, आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।